तो दोस्तों आपको हम दिखाने वाले हैं, जैसे बॉम्बे में टेरिस के ऊपर लोग बहुत कम जाते हैं, लेकिन यहाँ पर लोगों का खुद का टेरिस होता है और काफ़ी बड़े बड़े यहाँ पे टेरेसेस होते हैं। जो ऊपर का जो टेरिस होता है, हम आए हुए हैं पाजी के घर पे और हम आपको दिखाएंगे कि कैसे टेरेसेस होते हैं। देखिए ये जो टेरेस होते हैं कितने बड़े होते हैं और कितने बड़े बड़े लोगों के घर होते हैं। जो ऊपर का जो सीन है वो हम आपको दिखाएंगे। ये देखो सुबह का टाइम बहुत अच्छा लगता है, शाम के टाइम बड़ा अच्छा लगता है। तो इस समय बज रहे हैं साढ़े सात, अभी भी सन आपको दिख रहा होगा। और ये देखिए कैसे टेरेसेस होते हैं। अगर कोई अपने गांव को या पिंड को मिस कर रहा है तो आप हमें ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि उनका कहाँ कौन सा पिंड है, कहाँ पर है। तो ये देखिए इस तरह के घरें होती हैं, इतने बड़े हैं, इतने बड़े बड़े घर भाई, इतने बड़े बड़े घर। बॉम्बे में एक छोटे छोटे कमरे one B H K one room kitchen में इतने लोग रहते हैं। यहाँ पे तो जैसे लग रहा है कि मैं सीधा एक कॉलोनी में चल रहा हूँ। इतने बड़े तो सिर्फ एक दो आपको मिल जाएंगे, कमरे मिल जाएंगे, है ना, छोटे छोटे। इतने में कम से कम तो वहाँ पे बिल्डिंगें खड़ी हो जाती है। और कितना परिवार रहता है इस छोटे इतने बड़े घर में?
घर में हम रहते हैं
हम्म
आठ जने रहते हैं, आठ लोग।
हाँ, आठ लोग रहते हैं। और मैं आपको सच बताऊं, बॉम्बे में वन बी एच के के रूम में सिर्फ वन रूम किचन के रूम में आठ लोग सात लोग रहते हैं एक रूम किचन में। और अच्छा, टोटल ग्यारह कमरे हैं।
ग्यारह कमरे इसमें। हाँ,
तो ये देखिए पूरे एकदम इतने बड़े घर हैं, इतने बड़े घर हैं एकदम, मतलब बहुत चौड़ा लंबाई के साथ ग्यारह घर हैं और आठ लोग रहते हैं। मतलब अच्छा,
ग्यारह कमरे हैं और पांच बाथरूम, चार पांच बाथरूम।
पांच बाथरूम है। अच्छा, चार पांच बाथरूम है। वहाँ पे तो लोग एक ही बाथरूम को शेयर करना पड़ता है, वो भी बहुत ज़्यादा वैसा रहता है। तो ये देखिए ये पूरा गांव का ये कितने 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 का ये होगा, साइज क्या होगा?
साइज इसका है आ, मेरे हिसाब से
हम्म
बत्तीस से बतालीस कितना हो गया? बत्तीस और बतालीस कितना हो गया?
बत्तीस सौ सत्तर फुट ऐसा और ऐसा।
सत्तर फुट होगा।
सत्तर फुट ऐसे
अच्छा
और पच्चीस तीस तैतीस।
इधर को होगा हमारा
अच्छा, सत्तर ऐसे लंबाई है और ये पच्चीस तीस या बत्तीस तक ये चौड़ाई है। और मैं आपको सामने भी दिखा देता हूँ सामने क्या है। ये देखिए सामने पूरी खेत है, ये दिख रहा है आपको? मैं आपको जूम करने की कोशिश करूँगा। ये देखिए सामने पूरा खेत है, ये पूरा खेत है। अभी चावल का टाइम आया है, यहाँ पे चोना बोलते हैं।
चोना।
हम्म अच्छा।
ये अभी जो है जो चावल चावल की खेती हो रही है वहाँ पे।
हम्म हम्म अच्छा, ये देखिए ये अच्छा,
अभी जो ट्रैक्टर चल रहे हैं और वो पानी डाल में उसमें जो बीज है वो डल रहा है।
ये देखिए सर आपको दिख रहा होगा, बहुत ज़्यादा मैं इसमें जूम नहीं है, लेकिन अभी जो चावल का वो टाइम लग गया है। ये क्या है? ये मस्जिद है ये।
हाँ जी, मस्जिद है।
अच्छा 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 अच्छा।
पंज पीर की जगह है।
हम्म हम्म हम्म। यहाँ पे ऐसे प्रॉब्लम्स नहीं होती जब मस्जिद में जैसे बहुत सारी चीज़ें होती है।
नहीं नहीं नहीं, वो स्पीकर स्पीकर का काम बंद कर दिया यहाँ पर।
यहाँ पर नहीं है ना?
हाँ, यहाँ स्पीकर नहीं लाउड।
यहाँ पे स्पीकर अलाउड नहीं है।
हाँ।
अच्छा अच्छा, तो ये वह है। तो ये देखिए यहाँ पे ऐसे ही घर होते हैं यार, ऊपर का जो घर के ऊपर का होता है, अब ऐसे मैंने आपको दिखाया है। और ये पूरा देखो अभी ये घर बन रहा है। यहाँ पर इतना बड़ा घर बनाने के कम से कम कितने खर्चे लग जाते होंगे?
यहाँ।
कि हाँ
ये तकरीबन सारा बनाने के लिए तीस लाख का खर्चा होगा।
अच्छा, तीस लाख रुपए में इतना बड़ा घर तैयार हो जाए, बहुत बड़ा है यार।
हम्म।
आप कह सकते हो एक टेबल टेनिस जो क्या वो सॉरी वो बैडमिंटन खेलते, इतना बड़ा जो स्टेडियम होता है ये इतने बरा, बराबर है। तो ये देखिए ये पूरा घर का ऊपर का नज़ारा है। आपका पिंड कैसा है आप हमें ज़रूर बताओ यार, आपका गांव कैसा है आप ज़रूर बताओ। सामने ये देखो ग्रीनरी आपको दिख रही होगी, पूरे पेड़ पेड़। ये किस चीज़ के पेड़ है पूरे?
ये शौ दरेक, इसको बोलते हैं दरेक।
हाँ अच्छा, कौन से दरी?
पॉपुलर दरेक के हैं, कुछ टाली है,
हाँ अच्छा, तो ये दिख रहा होगा आपको सामने, ये पूरा मैं आपको दिखाने की कोशिश।
ये बाग लगा हुआ है।
अच्छा, तो यहाँ पर शाम के टाइम पे ठंड होती है। आप लोग ऊपर ही सोते हैं नहीं मतलब नीचे सोते हैं?
हाँ, ऊपर भी सो जाते हैं, नीचे भी सो जाते हैं।
अच्छा ऊपर ही।
जब दिल मच्छर तो काटते हैं पर अभी तो नहीं काट रहे, अभी ठीक है मौसम।
अच्छा, गर्म नहीं लगती पूरा? मच्छर तो काटते होंगे। अच्छा, अगर कोई अपने पिंड से देख रहा होगा, अपने गांव से देख रहा होगा, तो मुझे ज़रूर बताएगा आपका घर कैसा है, कितना बड़ा है।
यहाँ से यहाँ से देखो पूरा ये हमारा मकान है।
ये देखिए पाजी का घर बहुत बड़ा है, आपको दिख रहा होगा वो लास्ट दीवार है, इतना बड़ा बड़ा। यहाँ पे लोगों के बहुत बड़े बड़े घर होते हैं यार, गांव में तो आपने देखा ही होगा बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन बॉम्बे में ना अनकंफर्टेबल बहुत ज़्यादा है, सिटीज़ में अनकंफर्टेबल ज़्यादा है, क्योंकि एक छोटे से ही कमरे में आठ आठ लोग दस दस लोग रहते हैं। तो यहाँ पर ये इसी तरह के घर हैं। तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपका घर कैसा है और आपको ये पंजाब का घर का टेरिस कैसा लगा, जो ऊपर जो टॉप फ्लोर है जहाँ पर लोग बैठते हैं, चाय पीते हैं, नाश्ता करते हैं, घूमते हैं और बातें करते हैं, ये आपको कैसा लगा? तो आप हमें ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। शुक्रिया।